सर्वप्रथम सभी को राम राम। आज मैं शंकराचार्य के prarambhik jivan के विषय में कुछ संक्षिप्त जानकारी लेकर उपस्थित हुई हूँ। शंकराचार्य का नाम प्राचीन भारत के दार्शनिकों एवं धर्माचार्यों में अग्रगण्य है। पूर्व मध्ययुगीन भारत में वे एक अद्वितीय संत पुरुष हुए। दक्षिण भारत में त्रावणकोर राज्य में कालड़ी नामक गांव में सात सौ अट्ठासी ईस्वी के लगभग उनका जन्म हुआ था। उनके पिता का नाम शिवगुरु नंबूतिरी तथा माँ का नाम आर्यम्बा था। कहीं कहीं उनकी माँ का नाम सुभद्रा मिलता है। ब्राह्मण परिवार में जन्मे शंकराचार्य भगवान भगवान भोलेनाथ के वरदान स्वरूप अपने माता पिता को प्राप्त हुए। शिव की गहन आराधना के बाद पुत्र प्राप्ति के कारण उन्होंने उसका नाम शंकर रखा। बचपन में ही पिता का देहांत हो जाने के कारण उनकी माता ने उनका सारा पालन पोषण किया तथा उनकी शिक्षा का पूर्ण ध्यान रखा। शंकराचार्य प्रखर बुद्धि के थे। वेद शास्त्रों का आठ वर्ष की आयु में ही उन्होंने भली भांति ज्ञान प्राप्त कर लिया था, जिसके कारण उन्हें आचार्य की उपाधि दी गई और इसी कारण उन्हें शंकराचार्य पुकारा जाने लगा। किंतु संन्यासी बनकर हिंदू धर्म और समाज की रक्षा और उन्नति करने की शंकराचार्य की आकांक्षा थी, जबकि उनकी माता उन्हें संन्यासी बनने की आज्ञा देना नहीं चाहती थी। कहा जाता है कि उन्होंने मगरमच्छ द्वारा पकड़े जाने के कारण उन्हें संकट में देख इस शर्त पर उन्हें संन्यास ग्रहण करने की आज्ञा दी कि वे घर में स्वयं उपस्थित होकर उनका मृत संस्कार संपन्न करेंगे। तत्पश्चात उन्होंने संन्यास ग्रहण कर लिया। गृह त्याग के पश्चात मार्ग में उनकी भेंट उनके सहपाठी विष्णु शर्मा से हुई, जो शंकराचार्य से प्रभावित होकर उनके साथ संन्यासी बन गया। अंत में उन्हें नर्मदा नदी के तट पर योगी गोविंद नाथ का आश्रम मिला, जहां उन्होंने अपना प्रथम गुरु गोविंद योगी को बनाया। शंकर ने उनसे संन्यास की दीक्षा ली तथा आत्मविद्या का उपदेश ग्रहण किया तथा उन्हें गुरु द्वारा परमहंस की उपाधि प्रदान की गई। शंकराचार्य ने वहां पर रहते हुए अपने गुरु की आज्ञा से जगत प्रसिद्ध षोडश भाष्यों की रचना की। अपने गुरु से आज्ञा लेकर वे धर्म यात्रा के लिए निकले ही थे कि उन्हें उनकी माता की बीमारी की सूचना मिली, जिसके कारण वे कालड़ी चले गए, जहां उन्होंने अपनी माता की पूर्णतया सेवा की और उनकी मृत्यु हो जाने पर स्वयं उनका दाह संस्कार किया। उन्होंने अपने कार्यों द्वारा यह निश्चित कर दिया कि कर्म से विरक्ति संन्यासी का धर्म नहीं है, अपितु एक संन्यासी को धर्म और समाज के लिए सदैव कर्मठ रहना चाहिए।
अपने निवास स्थान कालड़ी की ओर जाने से पहले उन्होंने माता द्वारा भेजे गए धन से बद्री नारायण के मंदिर के निर्माण के कार्य को आरंभ कर दिया। आज वही मंदिर तेरह हजार फीट की ऊंचाई पर बना हुआ भारत के चार महान तीर्थों में से एक है। अपने संबंधियों को संतुष्ट करने के दौरान ही उन्हें अपने गुरु गोविंदनाथ की बीमारी का समाचार मिला। अपनी मृत्यु से पहले गुरु ने शंकराचार्य को धर्म प्रचार करने की आज्ञा दे दी और उनकी सफलता के लिए उन्हें आशीर्वाद भी दिया। गोविंदनाथ आश्रम के सभी सन्यासियों ने शंकराचार्य को अपना गुरु स्वीकार किया, जिनको लेकर शंकराचार्य काशी चल दिए। शंकराचार्य ने काशी आकर भगवान शिव जी की आराधना की तथा ज्ञान के प्रचार प्रसार में लग गए। काशी में शंकराचार्य के प्रथम शिष्य सनंद जी हुए। कहा जाता है कि भगवान विश्वनाथ ने आचार्य शंकर को चांडाल के रूप में दर्शन दिया और उन्हें अद्वैत मत से परिचित कराया। उन्हीं की कृपा से शंकराचार्य ने ब्रह्मसूत्र पर भाष्य लिखा और काशी में ज्ञान की प्राप्ति तथा उनके दंभ का नाश होने पर अपने मत के प्रचार प्रसार का कार्य प्रारंभ किया। शंकराचार्य ने वेदांत अद्वैतवाद के प्रचार, सनातन धर्म की प्रतिष्ठा स्थापित करने के उद्देश्य से देश के विभिन्न भागों का भ्रमण किया। उन्होंने काशी, कुरुक्षेत्र, दक्षिण भारत आदि की यात्राएं की तथा बौद्ध, जैन, कापालिक जैसे संप्रदायों के आचार्यों से शास्त्रार्थ किया। नर्मदा नदी के तट पर उनका मंडन मिश्र से शास्त्रार्थ हुआ और शास्त्रार्थ में पराजित होने के बाद मंडन मिश्र ने आचार्य का शिष्यत्व ग्रहण किया। कुछ लोगों का मानना है कि प्रयाग में प्रख्यात दार्शनिक कुमारिल भट्ट से भी उनका शास्त्रार्थ हुआ और कुमारिल भट्ट ने शंकराचार्य के सभी सिद्धांतों को स्वीकार कर लिया, परंतु शंकराचार्य ने कुमारिल भट्ट को ही श्रेष्ठ माना और अपने ग्रंथों में भगवत पाद कहकर गुरु की भांति सम्मानित किया। शंकराचार्य ने हिंदू धर्म के पुनरुत्थान का कार्य किया एवं हिंदू धर्म के सिद्धांतों का प्रचार प्रसार किया। सनातन धर्म की रक्षा में उन्होंने उत्तर के केदारनाथ, दक्षिण में श्रृंगेरी, पूर्व में पुरी तथा पश्चिम में द्वारका इन चार मठों की स्थापना की। वैदिक धर्म की स्थापना के लिए उन्होंने अद्वितीय प्रयास किया। श्रृंगेरी में रहते हुए उन्हें अपनी माता की बीमारी का समाचार मिला और शंकर उन्हें देखने गए। माता के देहांत होने पर उन्होंने उनकी इच्छा अनुसार संन्यास धर्म के विरुद्ध दाह कर्म भी किया। बत्तीस वर्ष की अल्पायु में शंकराचार्य का देहांत केदारनाथ जी के समीप 820 ईस्वी में हुआ।